दोस्तों Windows 11 एक बहुत ही मॉडर्न ऑपरेटिंग सिस्टम है। इसकी सारी चीजें नई हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, वॉलपेपर्स बदल गए हैं, सब कुछ बदल गया है, टास्क बार बदल गया है और पता नहीं क्या-क्या नई चीजें आ गई हैं। नहीं मतलब सारी नई नई आए, कुछ, कुछ भी कुछ है ऐसी जो थोड़ी पुरानी है। तो दोस्तों Windows 11 में ये उन्नीस सौ अंठानवे के आइकॉन क्यों है? Windows 11 में settings है, बहुत अच्छी है, सेटिंग बदल सकते हैं, लेकिन उसमें आज भी control panel है जो शायद 20 साल पुराना है। <laughs> तो ये क्यों है ऐसा? Windows 11 में या जितनी भी मॉडर्न विंडोज है उन सब में आज ऐसे आइकॉन क्यों मिलते हैं, या settings, control panel वो सारी पुरानी क्यों है, वो बदली क्यों नहीं है? क्या विंडोज कुछ गड़बड़ कर रही है? इस चीज के बारे में बात करने वाले हैं। देखो, आप अभी विंडोज चलाते हो तो आपको मालूम है settings पे जाकर आप बहुत सारी चीजें बदल सकते हो, लेकिन ऐसी बहुत सारी प्रो settings हैं, ऐसी बहुत सारी हार्डकोर चीजें जिन्हें आप control panel पर ही जाके, जैसे रजिस्ट्री एडिटर, वो सारे कह लो, ग्रुप पॉलिसी एडिटर, पता नहीं क्या क्या और आता है, पावर मैनेजमेंट, ये सारी चीजें, ये बहुत सारी चीजें आप control panel से बदल सकते हो। और जो लोग पुराने विंडोज यूजर्स हैं वो लोग control panel से ही बदलना पसंद करते हैं। settings ऐप को वो लोग ज्यादातर इस्तेमाल नहीं करते अपनी लेटेस्ट विंडोज में। अब अगर आप फोल्डर के आइकॉन वगैरह सेलेक्ट करने जाओगे तो आपको कुछ इस तरह के, के आइकॉन मिलेंगे। 2023 में कौन यूज करता है इनको फोल्डर के आइकॉन्स के लिए? तो ये एग्जिस्ट ही क्यों करते हैं? अगर आपने मेरी पहली वीडियो देखी है तो आपको पता होगा कि विंडोज microsoft ने एक गलती ये की थी विंडोज विस्टा को बनाने में कि उनको बनाने में बहुत टाइम लगाया था। उन्होंने उसकी वो वो चीज़ें बदली थी जो ज़रूरी नहीं थी और इसकी वजह से उसका लॉन्च डिले हो गया और वो गलत वक्त पे लॉन्च हुई। ये गलती microsoft ने उसके बाद कभी नहीं की। वो जानता था कि विंडोज निकलनी है, टाइम से निकलनी है, हमें इतनी मेहनत भी नहीं करनी है और इस उस चीज पर भी मेहनत नहीं करनी है जो लोग चलाते ही नहीं है। तो microsoft का सिंपल सा फंडा है, सिर्फ उसी चीज को अपडेट करो जिसको लोग इस्तेमाल करते हैं, बाकी को एज इट इज छोड़ दो। इन लोगों के यहाँ जो डेवलपर्स होते हैं उनके यहाँ स्पेशल प्रोटोकॉल्स होते हैं कि भाई ये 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 पर्टिकुलर चीजें चेंज करनी है, इस पर ज्यादा ध्यान देना है, बाकी चीजें जो वर्क करती हैं विंडोज में उसे एज इट इज छोड़ दो और उसे बिल्ड करके एक नया ऑपरेटिंग सिस्टम बना दो। इससे क्या होगा कि ये लोग बहुत जल्दी जल्दी ऑपरेटिंग सिस्टम ला सकते हैं, हर दो साल में ला सकते हैं और पैसे की कम लागत लगेगी, समय की कम लागत लगेगी और different different operating system launch करके ये लोग ज्यादा पैसा कमा सकते हैं। इसकी जगह कि वो एक दस साल में एक ऑपरेटिंग सिस्टम निकालें और उसमें इतनी नई चीजें ऐड करें, इतनी मेहनत करें जो कि उन्होंने विस्टा के केस में की थी, जिसकी कोई जरूरत ही नहीं है और जिसे लोग इस्तेमाल करते ही नहीं है। अब फोल्डर के आइकॉन कौन लगाता है भाई, तो उसको क्यों डालें? इसकी वजह यह भी है कि बहुत सारे जो बिजनेसेस विंडोज खरीदते हैं, विंडोज ना सही मायने में वही लोग खरीदते हैं ज्यादातर जो उसका इस्तेमाल अपने बिजनेसेस में करते हैं। क्योंकि जब भी कोई बिजनेस होता है ना जिसमें कंप्यूटर का इस्तेमाल है, कोई बड़ा बिजनेस है, कोई बड़ी कंपनी है, वो लोग पायरेटेड कॉपी इस्तेमाल नहीं कर सकते। उनके यहाँ छापा लग सकता है, विंडोज क्लेम कर सकता है और उनके पूरे बिजनेस के शेयर्स मतलब शेयर ले सकता है और पूरा अपना हिस्सा क्लेम कर सकता है, बहुत बड़ा लॉसूट कर सकता है। इसीलिए जो बिजनेस लाइसेंस होता है विंडोज का वो अलग होता है और वो विंडोज से खरीदना जरूरी होता है, वो बहुत महंगा भी आता है।
तो जो कंपनियाँ हैं वो जेन्युइन विंडोज खरीदती हैं, और जो कंपनियाँ होती हैं उनकी खुद की भी बहुत सारी स्क्रिप्ट्स होती हैं जो विंडोज के ऊपर रन करती हैं। इन स्क्रिप्ट्स को बनाने के लिए कंपनियों को, बड़ी-बड़ी कंपनियों को बहुत पैसा सॉफ्टवेयर डेवलपर्स को देना पड़ता है। अब अगर हर विंडोज के साथ वो लोग अपनी कोर settings को इधर-उधर कर देंगे तो जो स्क्रिप्ट्स उन विंडोज के ऊपर चलती हैं वो काम करना बंद कर देंगी। तो विंडोज ये नहीं चाहती कि हमारे विंडोज के ऊपर जो स्क्रिप्ट बिजनेसेस की चल रही है वो हमारे नेक्स्ट विंडोज के साथ फेल हो जाए, नहीं तो जो कंपनीज हैं वो नई विंडोज के साथ अपडेट ही नहीं करेंगी, नए विंडोज को खरीदेंगी नहीं। वो नहीं चाहते कि उनके सॉफ्टवेयर ब्रेक हो, उनकी स्क्रिप्ट्स ब्रेक हो, इसलिए वो बहुत सारे ऑप्शंस को या control panel को एज इट इज छोड़ देती है लोगों के लिए। और उसके साथ में जो फैंसी यूजर्स हैं, जो घर में इस्तेमाल करने वाले, जो सिंपल कंप्यूटर इस्तेमाल करने वाले लोग हैं, उनके लिए सेटिंग्स ऐप प्रोवाइड कर देती है जिससे वो बेसिक settings चेंज कर सकें। और control panel और हार्डकोर इंटरनल बहुत सारे ऐसे पार्ट्स हैं विंडोज के जो अभी भी 20-30 साल से चेंज नहीं हुए हैं। उसके ना चेंज होने की वजह दो हैं, एक तो बिजनेसेस वाले लोग और दूसरे की भाई जो चीज़ इस्तेमाल ही नहीं करते, अगर वो ठीक है तो उसको अपडेट करने में पैसा समय क्यों लगाना। और यही वजह है कि विंडोज़ के बहुत सारे इंटरनल कंपोनेंट बिल्कुल ऐसे लगते हैं जो विंडोज़ एक्सपी में लगते थे, और 20-30 साल में विंडोज़ में कुछ चीज़ें हैं जो बदली ही नहीं है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि ये पुराना ऑपरेटिंग सिस्टम चिपका देते हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम नया ही होता है, लेकिन जो ज़्यादा चीज़ इस्तेमाल नहीं हो रही उनमें वो बिल्कुल भी मेहनत नहीं करते। और क्यों नहीं करते मैंने आपको बता दिया। तो सुनने में यह आ रहा है कि control panel जाने वाला है और सिर्फ सेटिंग ऐप्स रहने वाली है। दोस्तों ये कभी नहीं होने वाला है, वजह मैंने आपको बता दी। तो ये control panel अनंत काल तक रहने वाला है और सेटिंग भी अनंत काल तक रहने वाली है, और दोनों चीजें साइड बाय साइड चलने वाली हैं, चाहे Windows 10 आए चाहे या विंडोज 22 आए, ये बदलने वाला बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Cyber सिक्योरिटी और एथिकल हैकिंग इंटरेस्ट तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन रुपीज के तीन एथिकल हैकिंग कोर्सेज हैं, आसान भाषा में आपको एथिकल हैकिंग सिखा देंगे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.